विधानसभा की कार्रवाई थोड़ी देर के लिए यानी 15 मिनट के लिए स्थगित कर दी गई है। जातिगत जनगणना को लेकर समाजवादी पार्टी के विधायकों ने हंगामा किया, जिसके बाद सदन को स्थगित करना पड़ा। सर, इतना जो है वो हंगामा क्यों चल रहा था?
देखिए, मुझे नहीं लगता कि समाजवादी पार्टी के लोग किसी भी बात को लेकर गंभीर हैं, क्योंकि प्रश्न आवर जो होता है यह विपक्ष का होता है। इतने महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न लगे हुए हैं जिनका सरकार जवाब देने में सरकार को कठिनाइयों का सामना करना पड़ता, लेकिन अब कहीं ना कहीं सरकार से और समाजवादी पार्टी का इस तरह का तालमेल है कि वो प्रश्न पहर न होने पाए, ताकि उतने देर के लिए बेल में जाके आप लोग हल्ला करो कोई मुद्दा लेकर के। अभी जैसे मेरा प्रश्न लगा है कि उच्च शिक्षा में महाविद्यालयों में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए बीएड बीटीसी में जो पहले उनको निःशुल्क शिक्षा दी जाती थी, क्या वह सरकार, वो अभी समय सरकार ने उसको बंद कर दिया है, तो क्या उसको सरकार पुनः बहाल करेगी? ऐसे ऐसे तमाम माने उन अनुसूचित जाति जनजाति के लिए इस तरह के क्वेश्चन महत्वपूर्ण लगे हुए हैं, लेकिन ये लोग सबके पास वो एजेंडा भी है, सब लोग देख भी चुके हैं कि क्या क्या आगे प्रश्न है। कृषि के संबंध में बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, समाज कल्याण से रिलेटेड मैंने और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न लगे हुए हैं, लेकिन ये लोग केवल एक टारगेट को एक बहाना खोज रहे थे और बहाना खोज करके इन लोगों ने बेल में आ गए, जिससे कि हमारा प्रश्न पर बाधित हो गया। हो सकता है मेरे प्रश्न का भी उत्तर न आने पाए, आ पाए। तो ये कहीं ना कहीं एक स्ट्रेटजी का पार्ट है इन लोगों को। ये विभागीय मंत्री से और सरकार से इन लोगों का तालमेल है कि आप इतने देर के लिए प्रश्न पहर को आप बाधित करो, जिससे कि हमारा प्रश्न पहर का समय खत्म हो जाए, सरकार जवाब देने से बच जाए। यही एक ऐसा समय होता है जिसमें सरकार घिरती है और सरकार का जो जवाब होता है वो जनता भी देखती है कि सरकार किस पक्ष में जा रही है, क्या सरकार इनकी मदद उस प्रश्न पे जब हम करेंगे जनता से जुड़े प्रश्न को, तो सरकार को हाँ या ना में उत्तर देना होता है। तो जनता भी जान पाती है कि हाँ सरकार हमारे साथ खड़ी है कि सरकार हमारे हित में नहीं खड़ी है, लेकिन इन लोगों ने बाधित कर दिया,
सदन बाधित कर दिया, अब आगे क्या कार्रवाई जो है वो सुचारू रूप से संचालित हो पाएगी?
अब वो माननीय अध्यक्ष जी ने बहुत प्रयास किया, कोशिश किया कि वो उन्होंने इस बात के लिए भी इंगित किया कि बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो मैं तो ये कह रहा हूँ कि इस पर एक बार अभी जब सदन जब संयमित होगा, सदन व्यवस्थित होगा, तो मैं खुद इस बात को कहूँगा कि भाई इतने महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और जिस जनगणना की आप बात कर रहे हैं, हम उनके लिए प्रश्न लेके आए हैं, हम उनके कल्याण के लिए प्रश्न लेके आए हैं, जिसको सरकार को जवाब देने में दिक्कत पैदा होती है, लेकिन आप नहीं चाहते हैं कि उनका कल्याण हो सके, इसलिए कि आप तो अपना चुनावी एजेंडा एक लागू करना चाह रहे हैं। ये काम जो सड़क पे आप कर सकते हैं, धरना प्रदर्शन आप जाके सड़क पे करें, आंदोलन करने के बहुत सारे तरीके हैं। अब विधानसभा में या तो मान लीजिए आप उस बात से सहमत नहीं है तो, तो आपसे आप बाइकाट कर जाएं, तो जिससे कि सदन चले, अन्य लोगों के प्रश्न आ जाएं, अन्य जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो आ जाए, लेकिन आप इतना शोर कर रहे हैं किसी का प्रश्न न आने पाए, इससे अंदाजा लगाइए भाई अगर न्यूज बनानी है तो बाहर भी निकल जाते तो न्यूज बनती, बाहर आके निकल लेते न्यूज बन जाती कि उन्होंने बहिष्कार कर दिया, लेकिन बहिष्कार न करके सदन को बाधित कर रहे हैं, इसका मतलब नहीं चाहते हैं कि आगे वाले महत्वपूर्ण प्रश्न सरकार ले, सरकार को जवाब देना पड़े।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने Umashankar Singh को सुना, बहुजन समाज पार्टी के नेता हैं, विधानमंडल दल के नेता हैं। उन्होंने स्पष्ट तौर पर आरोप लगाए हैं कि भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी मिली हुई है, शायद यही वजह है कि सदन को जो है वो लगातार बाधित किया जा रहा है। कैमरामैन आशीष के साथ सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।